ये पाटी प्रोपेसा रामगोपाल यादा वो उनके बेटे की पाटी हो गई है इसलिए इस पाटी की दुरसा हो रही इस पाटी में अगर रामगोपाल इसके लड़केजी चलेगी तो पाटी खतम हो जाएगे 2022 में इस समाजबादी पाईटी की 20 सीट के लाले पड़ जाएगी और फुरियाबाद तो साफ हो ही आएगा, फुरियाबाद में एक सीट अब निकलने वाले नहीं है इराम गोपाल और इसका लड़का और इसके भांजे साराप का बड़ा कारूबार करते हैं उसका हमने बिरोद किया था देखिये हम लोग उन्हें पाईटी के लिए बहुत काम किया नेता जी के साथ लोगें तीस पेंटी साल से लगातार इस पाईटी से जोड़े रहे और पाईटी की मदद की और पाईटी की वज़े से जनता की पूरी 30 साल से लगाता है हम लों सेवा कर रहा है और पाईटी को मजबूत बनाने में हमारा हमारे परवार का बड़ा योगदन रहा छेतर की जंता हमसे जुड़ी रही, हमारे साथ रही और आज भी हमारे साथ है लेकर अब हमारा मानना है ये समाजवादी पाइटी, आधनी नेताजी वाली पाइटी और मैं समस्ताओं कराश्टी अद्दच अखलेश की पाइटी नहीं है ये party परोपेसा रामगोपाल यादा वो ऑनके बैटे की party हो गई है और इसलिए इस party की दुर्षा हो रही जिस party में अगर रामगोपाल उसके लड़के की चलेंगी तो party खतम हो जाएगी वो यहीं इस्तिती रही तो 2022 में इस समाजबादी पाइटी की 20 सीट के लाले पड़ जाएंगे और फुरियाबाद तो साफ होई आएगा फुरियाबाद में एक सीट अब निकलने वाले नहीं हूँ क्या माना जाएं आपको किस वज़े से निश्काजित किया होगा देखिये हम तो खुली बात है इस राम गोपाल का हम ने बिरोध किया इसके गल्त कामों का इसके राम गोपाल इसका लड़का और और इसके भांजे करहेल कि यहां सराफ का बड़ा कारूबार करते थी उसका हम पूरु मंतर भी लिप्त था जैवीर सिंह तो ये जैवीर सिंह को मजबूत करने के लिए भाजपा को मजबूत करने के लिए प्रॉपेसर ने हमें हमें पाइटी से हमारे विवीटी को निकल वाया था राम incremental हम पर आरूप लगाते हैं भाज़पासे मिले यह तो जनता जानती भाज़पासे कौन मिलाflower Mum Popal ने भाज़पासे जानती प्राइच को खत्म कर ली अखलेस समझ नहीं पा रही हमारा हम्हें तो पाज़पासे निकाल दिया उसको कोई कश्फ नहीं है यह जो है यह नूई दुुक्त है है यह था कर परवार में रिस्पेजारी तो टूटा इंगी नहीं कि यह पाइटी से मिने काला है मैं समझता हूँ इसमें न तो आधरी जाश्री अखलेशी का मन होगा हमें नेकालने में और नेता जी तो कभी चाही नहीं सकते न परवार का कोई भीश्यक्ट से निकाले जहां लेकिए रामगो पाल की दादागीरी थी जो गुन्डागीरी थी सराब माफियां से संबंद थे मिलके सराब का कारूबाद चलाते थे उसका मैं विरूद करता हूं करता था इसलिए उनको में पाइटी में अच्छा नहीं लगता था और इसका में गल्थ रामकुपाल के गल्थ क्रामों का विरूद में हमेशा करता हूं देखी आगे की रड़िती हम अपनी जनता से बात करेंगे और हमारी जनता जो चाहेगी वहीं हम निने लेंगे हम बहुत जली अपने जुले के सभी इंपर्णेंट लोगों को ब्लाएंगे और सबसे बाचीत करेंगे चर्चा करेंगे चर्चा करने के बाद फिर हम कोई निने करें हम tones चंजा करने के लिए सबस्क्राइब कीजिए आपका अपना चैनल एंटि-टी भी भारत